हेलो गाईज, आज मैं आपको थाइबेल ड्रामा बैडबडी सीरीज का सेकेंड एपिसोड का लास्ट पार्ट एक्स्प्लेन करने वाली हूँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चानल को जरूर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें जिसे मुझे मोटिवेशन मिलेगी और मुझे कोई गलती हो जाए तो जरूर कमेंट सेक्षन में बताए ताकि मैं उसे सुदार सकूँ तो शुरू करते हमारा लास्ट पार्ट स्टार्टिंग में हमें दिखाते पैथ दोर खोलता है तो उसके पापा उसे पुछते इतनी देर क्यों लगाई तो पैद बोलता है मैं बात्रूम में था तो उसके पापा पुछते है यहाँ इतना अंदेरा क्यों है ऐसे लग रहा है जैसे मैं केव में आया हूँ वैसे यह रूम बहुत ही अच्छी है और उसे खाना देते हैं और बोलते हैं फिश में सूफ है जब मैं यहाँ आ रहा था तो चाइना टाउन में रुका था तुमने इंजिनेरिंग क्लास के लिए जो मटेरियल चाहे थे वो प्रोपेसर पीचाई के साथ लिये क्या तो पैद उनसे पुछता है वो आपके फ्रेंड है क्या तो उसके पापा बोलते है वो मेरे सीनियर थे हाली में उनसे मिला था तो वो बोल रहे थे कि तुमने फ्रेशी म्यूजिक कॉंटेस्ट में जोइन किया है तुमने भूत ही अच्छा किया लेकिन मेरी रेपुटिशन बचाना क्योंकि मैं अपने टाइम पे पॉपिलर था तो पैद बोलता है हम दोनों अलग अलग जनरेशन से है तो उसके पापा बोलते है मुझे पता है लेकिन तुम अपना बेस देना पैद बोलता है मैं नहीं चाहता कि मुझे पर प्रेशर आये तो उसके पापा बोलते है मैं प्रेशर नहीं दे रहा ये क्यों लग रहा है जैसे तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो, तो पैट मना कर देता है, ऐसा कुछ नहीं है, उसके पापा पुछते है कि सामने वाले घर के लड़के ने भी कॉंटेस्ट जॉइन किया है क्या, तो पैट बुलता है, मुझे नहीं पता, तो पापा बुलते मुझे पता है जब तुम ड्रमर थे तो वो तुमारे पीछे हर जग गिटार लेके फिरता था कैसा जलस किड है वैसे उसकी पूरी फैमेली हम पे जलती है प्रेंट बेड़ के नीचे से सब सुन रहा था उसे बुरा लगता है तो पैद बोलता है ऐसे मत वोलो पापा मुझे नहीं पता क्यों इतने सीरियस क्यों रहते है पैद बोलता है वो इतने बुरे नहीं है तो उसके पापा बोलते है वो मुझे पागल कर रहे है और मैं उसे ठक चुका हूँ उन्होंने अपने बेटे का भी ट्रांसपर किया था तब ही उसके पापा को मॉम का कॉल आता है और वो उसे अपना ध्यान रखने को बोलकर वहाँ से चले जाते है प्रैन नीचे से सब सुन रहा था उसे भहुत ही बुरा लगाता पैत उसे सौरी बोलता है तो प्रैन बोलता है तुम अपलोजी मत मांगो तुमारे डैड सही के रहते और मुझे माप कर दो अगर मैंने तुमें कोई भी मुसीबत में डाला हो तो मैं यहाँ से चला जाओंगा और वो दुक्की होकर वहाँ से चला जाता है रूम में जाकर भी वो सेड़ो कर बेटा हुआ था सुबह पैत पा से मिलने जाता है और उसे बोलता है सामने वाली रूम में प्रैन रहता है तो पा बोलती है वो हिल्दी गल प्रैन है यह तो मूवी में होता है वैसे ड्रैमेटिक लग रहा है तो पैद बोलता है पपी की तरह सैड फिस करके वो बोल रहा था कि वो वहाँ से चला जाएगा वैसे भी मैं उधर पहले रहने के लिए गया था तो पाव से बोलते है तुम्हे लगता है तुम गलत नहीं हो तो पैद बोलता है हाँ तो पावलते ऐसा है तो तुम यहां क्या करने के लिए आए हो मुझे पता है तुम्हें गिल्टी फिल हो रहा है इसलिए तुम यहां आए हो और कॉर्ण और पापा ने जो भी किया है उसे तुम्हें दूख हुआ है इसलिए प्रेंट के साथ सब क्लियर करो तो तुम्हें अच्छा लगेगा पैट जब जा रहा होता है तो हमें फ्लेश बैक दिखाते हैं कि स्कूल में Christmas Music Contest होने वाला था इसलिए टीचर ने Class Band बनाये था पैट को Drum बजाना था और प्रेंट को Guitar हमें Christmas Music Contest दिखाते हैं जहां वो सब पफाम कर रहे थे जब वो Music Contest चल रहा था तबी प्रेंट की मौम आती है उसे देखकर प्रेंट रुप जाता है उसकी मौम उस पर घुसा होती है और उसका Boarding School में ट्रांसपर कराती है जब पैट Music Room में जाता है तो उसके प्रेंट उसे पुछते है कि प्रेंट का ट्रांसपर तुमारे वज़े से हुआ है ना तो पैट बोलता है मेरे वज़े से नहीं उसकी मौम का वो डिसीजन था तो उसके प्रेंट बोलते है तुम उसके लिए बैल लग हो अगर तुम पार्टिसिपेट ही नहीं करते तो उसका ट्रांसपर ही नहीं होता जब पैट प्रेंट को वहाँ से जाते हुए देखता है तो उसे भी वहाँ बहुत दुख हो रहा था फ्रेंट खतम होता है और हमें प्रेंट दिखाई जाता है जो नहीं रूम देखने के लिए जाता है वो रूम देख रहा था तभी उसे कॉल आता है तो वो कॉल करता है तभी वो देखता है कि पैट भी वहाँ आया था प्रेंट बोलता है तुम यहां क्यों आए हो तो पैद बोलता है क्योंकि तुम मेरे किसी भी कॉल का अंसर नहीं दे रहे हो इसलिए मुझे आना पड़ा तुम इतना कटर क्यों बन रहे हो तो प्रेंट बोलता है क्योंकि मुझे तुमसे बात नहीं करने है और इसलिए मैं कॉल नहीं उटा रहा हूँ पैथ बोलता है मैं तुम्हें यही बताने के लिए आया हूँ कि तुम्हें रूम छूड़ने की कोई जरुरत नहीं है अगर किसी को जाना चाहिए तो मैं जाओंगा तो प्रैन पुछता है क्यों तो प्रैन बोलता है मेरे कोई रिजन से इसलिए प्रैन बोलता है मेरे भी रिजन से इसलिए मैं वहाँ से जा रहा हूँ तो प्रैन बोलता है मैं तुम पर कोई ऐसा नहीं करना चाहता लेकिन तुमने पाकी जान बचाईए इसले कर रहा हूँ और उस टाइम पे भी मेरी वज़े से तुम्हें ट्रांसपर होना पड़ा तो बस मुझे इस बार भार जाने दो तो प्रैन बोलता है तुम यहाँ से चले जाओ क्योंकि मैं चाहता हूँ तुम खुद को फिर से गिल्टी में से उसकरो तो फिर से तुम पर मेरे ऐसान रहेंगे तो पैद बोलता है तुम्हें चीज़े इतने आसानी से क्यों नहीं मिल जाती मैं बोल रहा हूना कि मैं वहाँ से जाओंगा तो प्रैन बेड़ पे लेड़ जाता है और उसे बोलता है मेरे रूम से बाहर निकलो उसे चिड़ाने के लिए बोलता है कि मेरा बेड़ कितना सौप्ट है तो पैद उसे उटाने लगता है और बोलता है तुम इस बात को इतना मुश्किल मत बना और उसे जोर से खिचने लगता है और बोलता है तुम्हें पता है ना मैं तुमसे श्ट्रॉंगर हूँ तो प्रैन उसे बेड़ पे गिरा देता है और बोलता है मुझसे फाइट करो अगर तुम्हें लगता है कि तुम कर सकते हो तो पैथ उसके उपर आता है तो प्रेन बोलता है ठीक है मैं हार गया पैत उसे छोड़ देता है तो प्रेन उसके उपर आकर गुदगुदी करने लगता है तो पैत उसके नजदी काता है और वो दोनों एक दुसरे को देखते रहते हैं तब ही भार रूम दिकाने वाली वो लड़के आती है और उन्हें द प्रेन बोलता है कोई और रूम नहीं है क्या तो वो लड़की बोलती है या एक भी रूम खाली नहीं है और आप फ्लीज हमें कॉपरेट करें जो भी यह आप कर रहे थे वो कही और जग़ जाकर करो और वहां से जल्दी जल्दी में निकल जाती है तो प्रेन उसे समझाने लगता है कि आप जैसा सोच रहे है वैसा कुछ नहीं चल रहा था तेकिन वो लड़की वहां से चली गई थी उसके जाने के बाद प्रेन लिप्ट के पास चला जाता है तो पैद भी उसके पीछे हसता हुआ आता है और बोलता है कि अब हमारे बिच चीजे क्लियर है ना तो पैद पूछता है कौँनसी तो पैद बताता है कि सब चीजे जो मैं तुम पर एशान करने वाला हूँ इसले मैं वहाँ से जाने वाला हुआ और मैं नहीं चाहता कि ऐसा एंड हो जिसमें सकस्चस नहीं मिली हो तो मैं उसकी जिम्मेदारी लेता हूँ पैद बोलता है कैसे तुम्हारा अजीब लोजिक है तुम मुहा से चले गए तो भी मेरे तुम पर एकसान रहेंगे तो पैद बोलता है नहीं मेरे एकसान तुम पर रहेंगे तो प्रैन बोलता है तुम्हारे घटिया लोजिक तुम्हारे पास रखो और उसे इरिटेट होकर लिप में जाने लगत प्रेंट प्रैंट पोलता है तुम यहीं डिजव करते हैं और वो दोनों लिपके चले जाते हैं होके गाईज यहां मारा सेकनिए आपेशोड खतम होता है लेक्ट विडियो में Zल्दी लेकर अगर यह वीडियो आपको पसंद आये हो तो मेरे चैनल को जरूर लाइक शेर और सब्सक्राइब करें